राजनीती में आगे बढ़ने के लिए कई सारे गुणों की जरूरत होती है। उसे दयालू होना भी जरूरी है और अगर आप में ये सब गुण हैं लेकिन आप बोलने में कतराते हैं मतलब जनता की बीच खड़े होकर बोलने में आपको संकोच है तो राजनीती में आप भले ही कितने बड़े धुरंदरी क्यों ना हो आप पीछे रह जाएंगे ऐसा ही आज कुछ हो रहा है सागर के एक बड़े नेता के साथ जिसके चुप रहने की आदत के कारण आज राजनीती में वो औरों के मुकाबले थोड़ा पीछे है जी हां हम बात कर रहे हैं बीजेपी के वरिष्ट नेता विनोत्तिवारी की विनोत्तिवारी बीजेपी के उननेताओं में है जब बीजेपी के चुनिंदा कारकरता उननेता हुआ करते थे बुंदेल खंड के दिगज नेता स्वरगी हरनाम सिंग राठोर के खेमे से राजनीती करने वाले विनोत तिवारी आज मंत्री भारगव के बेहत नजदी की है साल 1990 में सागर विधान सबा से BJP के प्रत्याशी रहे पाइटी ने उन्हें तब चहरा बनाया था जब सागर में BJP का नाम लेने वाले कम लोग थे इसके अलावा वर्तमान में नगर निगम के वरिष्ट पारशद हैं फिलाल M.I.C. के सदस्य हैं इसके पहले वो सागर नगर पालिक निगम के अध्यक्ष भी रह चुके हैं अपनी चुप्पी यानि कम बोलने की आदत और चरण वंदना ना कर पाने की फितरत के चलते वो राजनीती में जो मुकाम हासिल करना चाहिए था वो नहीं कर पाए लेकिन एक निडर और इस पस्टवादी नेता की उनकी छवी आज पूरे शहर में है विनोत्तिवारी जब नगर निगम के अध्यक्ष थे तब उनका कारकाल सभी पार्शत और करमचारियों के लिए यादगार रहा उन्होंने हमेशा एक अच्छे पालक की तरह नगर निगम चलाई हर छोटी छोटी चीज़ों को वो ध्यान में रखते थे फिर चाहे बहतरीन भोजन हो या परिशत की बैठक में मान सम्मान और हसी मजाग की बात है उन्हें सब पसंद किया करते हैं खेर इन सब खुबियों के बाद भी उनके चुप रहने की आदत उन्हें हमेशा पीछे ढकेलती रही विनोत तिवारी वो नेता है जो बीजेपी में हमेशा सक्री रहे लेकिन आज भी उन्हें राजनीती में एक बड़े ब्रेक की तलाश है खुक लिबरेड यूटिफ थर्टीम एकर्श तो चूड़ेश टूडं और अज प्लेशन थास्टीम प्लेश टूड़ेश अूट्टी उन्हें बाद सल्या सिन्हा के इन्यू श्यूंट । तूड़ेश न दूड़ेश इन्हाँ पाद स्टूड़ेश धे पूड़ेश फ पादसल्य इस वेर एड़केशन नेट एक्सलेंस